मुझे पता चला कि ये रेसिपी इंडिया के बहुत से स्टेट्स में नहीं बनाई जाती है, तभी मैंने इस रेसिपी को बनाना डिसाइड किया। तो दोस्तों, यहाँ पे एक कटोरी मैंने चावल का आटा ले लिया है और हल्के गुनगुने पानी से इसे हम सानेंगे। इसका एक अच्छा सा डो लगा लेंगे। याद रखें कि पानी हमारा बहुत बर्निंग हॉट नहीं होगा और ना ही प्लेन वाटर लेना है। हमें जो पानी लेना है वो गुनगुना सा लेना है। उससे हम जैसे रोटी का डो लगाते हैं, उस तरीके से डो लगा लेंगे। और डो लगा के हम इसे कवर करके 10 मिनट के लिए सेट होने के लिए रख देंगे। इस डो को रेडी करने के लिए मुझे आधे ग्लास से थोड़ा सा ज़्यादा पानी का प्रयोग करना हुआ और साथ ही मैंने लिया है यहाँ पे चने के दाल को, जिसको मैंने पाँच से छः घंटे के लिए पानी में सोक कर दिया था। अब ये दाल बिल्कुल रेडी है, इस तरीके से नील से कट करके मैंने चेक भी कर लिया है। ये दाल बिल्कुल रेडी है यूज़ होने के लिए, तो इनको डालना है एक ब्लेंडिंग जार में। और उसके साथ ही मैंने यहाँ पे लिया है सात से आठ लहसुन की कलियाँ और चार से पाँच मिर्च। साथ ही हमें लेना है दो इंच का अदरक का टुकड़ा और इन सभी चीज़ों को दाल के साथ हमें ब्लेंड करना है। तो उसको पहले छोटे छोटे पीसेस में कर देंगे ताकि एक तरीके का एक ब्लेंडिंग में हमारी चीज़ें पिस जाएँ और हमें कोई ऐसा ना हो कि कोई भी टुकड़ा हमारा इसमें खड़ा रह जाए। तो थोड़ा जो अदरक होता है वो थोड़ा सा हार्ड होता है, तो हम उसे छोटे-छोटे टुकड़ों में करके डालेंगे। और साथ ही मैंने यहाँ पे एक चम्मच जीरा दिया है और जीरे को हम इसमें डाल देंगे। दोस्तों, इसमें बिना पानी का हम इसे ब्लेंड करेंगे। एक ब्लेंडिंग के बाद हम इसे मिक्स कर लेंगे। बहुत ही ईज़िली नहीं ये पिसता है। इसमें अब मैंने इस स्टेज पे दो चम्मच पानी का प्रयोग किया है और दो चम्मच पानी डाल के हम इसे ब्लेंड करेंगे। दोस्तों, कम से कम पानी में जितने में आप ब्लेंड कर सकते हैं उतने, बस उतने ही पानी का हमें प्रयोग करना है। तो यहाँ दो चम्मच पानी में बहुत ही अच्छे तरीके से पिस गया है। हंड्रेड परसेंट फाइन पेस्ट नहीं बनाना है, नाइन्टी परसेंट ही दाल पिसेगा और दस परसेंट इसमें कुछ आधे टुकड़े वाले दाल भी रहेंगे, तो वो भी बिल्कुल इस रेसिपी में परफेक्ट। तो ध्यान रखें कि हमें इस स्टेज पे दाल में नमक नहीं ऐड करना है। नमक अगर आप पहले ऐड कर देते हैं तो दाल नमक से पानी छोड़ देता है और दाल गीला हो जाता है। यहाँ हमारा डो भी बिल्कुल अच्छी तरीके से सेट हो गया है और एक लड्डू बराबर लोई हमें लेनी है और उसको इस तरीके से हथेलियों की हेल्प से हमें पूड़ी नुमा बना लेना है। दोस्तों, इसको बेलन वगैरह की सहायता से ना ही बनाए, हथेलियों से इसलिए बन जाता है। और इस स्टेज पे हम दाल में ऐड करेंगे नमक, और क्योंकि अब हमें इसको यूज़ करना है तो यूज़ करने के टाइम पे ही इसमें नमक का प्रयोग करें।
और जो मैंने ये पूड़ी बना रखी है उसमें हम इसकी स्टफिंग करेंगे। दोस्तों, स्टफिंग करने का तरीका बिल्कुल यूनिक है, तो आप इसे बहुत ही ज़्यादा ध्यान से देखें। तो ये देखिए, दाल में नमक अच्छी तरीके से मिक्स हो गया है। दाल तो हमारी बिल्कुल रेडी है और यहाँ पे पूड़ी भी बिल्कुल रेडी है। तो पूड़ी को मैंने हथेली हथेली पे लिया और इसमें हाफ साइड में ही हम इसको रखेंगे दाल को। पूरी पूड़ी पे हमें दाल को नहीं फैला फैलाना है और हाफ यूँ करके फोल्ड कर देंगे। आप देख सकते हैं कि इसको मैंने पैक नहीं किया है, सिर्फ मैंने इसको फोल्ड किया है और इस तरीके से सभी फरे रेडी हैं। तो दोस्तों ये देखिए, बिल्कुल परफेक्टली बन जाता है दाल में, इसीलिए मिनिमम पानी का यूज़ करते हुए दाल को पीसना है। और यहाँ पे मैंने एक स्टीमर रेडी कर लिया है, साथ ही मैंने एक जाली वाली प्लेट ले ली है। इस तरीके का जो भी आपके पास जाली वाली प्लेट हो वो ले लें। तो इस तरीके से मैंने स्टीमर रेडी किया है। दोस्तों यहाँ पे एक से डेढ़ ग्लास पानी डाल के मैंने स्टीमर रेडी कर लिया है। और ये देखिए, जाली वाली प्लेट पे आपको फरे रखना है, इस तरीके से रखना है कि ये एक दूसरे से टच ना हो। और बस इतने फरे रखें, एक लेयर फरे डालें और इन्हें कवर कर दें। कवर करके चार से पाँच मिनट तक पहले इस पर वेपर पूरा लग जाने दें और उसके बाद ही इसके ऊपर फरे रखें। दोस्तों अगर आप एक साथ सभी रख देंगे, सारे फ-, सभी फरे आपस में चिपक जाएंगे। और इस तरीके से परफेक्ट तरीका यही है कि पहले आप पाँच मिनट उस पर वेपर लग जाने दें और उसके बाद बाकी बचे हुए फरे को आप इसमें प्लेस कर दें। तो दोस्तों प्लेस करने के बाद हम फिर से इसे कवर कर देंगे और इस टाइम हमें फ्लेम को मीडियम, मीडियम रखते हुए लगभग बारह से पंद्रह मिनट के लिए स्टीम देना है। और उसके बाद हम नाइफ़ या फॉक की हेल्प से इस तरीके से प्रिक करके देखेंगे। अगर ये नाइफ़ में लगे बिना ही नाइफ़ निकल आ रही है तो it means ये परफेक्टली कुक हो गए हैं और इसको तुरंत ही स्टीमर से हम हटा लेंगे। दोस्तों गरम में ही हम इसे सेपरेट कर लेंगे। अगर आप गरम में सेपरेट नहीं करेंगे तो ये आपस में चिपक सकते हैं। तो इसको गरम में ही आप सेपरेट करके रख लें और उसके बाद आप इसे ठंडा होने दें। दोस्तों इंडिया के बहुत से पार्ट्स में ये रेसिपी नहीं खाई जाती है, बट यूपी बिहार के रीजन में हम इसे बहुत ही पॉपुलरली यूज़ करते हैं। विंटर सीज़न की एकदम आइडियल रेसिपी है। आप इस रेसिपी को एक ट्राई ज़रूर दें और इसे गर्मा गर्म सर्व करें या फिर बहुत लोग इसे फ्राई करके भी सर्विंग सर्व करते हैं। तो विंटर के लिए एकदम आइडियल रेसिपी है, मुझे तो ये बहुत अच्छी लगती है, हम सभी की फेवरेट है। एक ट्राई आप भी दें और मुझे भी बताएं कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। रेसिपी अगर पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर कर दें। Thank you very much, thanks for watching, bye bye till my next video comes.